Hello जी, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, welcome on my channel triple G tarot readings. और आज हम रीडिंग करेंगे पिक अ कार्ड, आप लोगों की मोस्ट रिक्वेस्टेड और most watched reading on my channel. Who will you marry, किससे और कब होगी आपकी शादी, और आप अपने futurespouse को कैसे पहचानेंगे, उनकी क्वालिटीज़ क्या होंगी, शादी के बाद आपका डायनामिक कैसे होगा, या शादी से पहले आप दोनों का रिलेशनशिप कैसे स्टार्ट होगा, आप उनको कैसे मिलेंगे, कैसे ढूंढेंगे, शादी कैसे होगी और उसके बाद आपकी रिलेशनशिप कैसा होगा। ठीक है, लव मैरिज होगी आपकी, अरेंज मैरिज होगी, उनकी पर्सनालिटी क्या होगी, उनका ज़ोडिएक साइंस, उनका प्रोफेशन, जो भी आज की रीडिंग में जितने टॉपिक भी मैं कवर कर सकूँगी आपके futurespouse के बारे में, I will tell you everything. और किस सीज़न में या किस ईयर में आपकी शादी होगी, ठीक है। तो ये जनरल रीडिंग है, जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ, जो चीज़ आपके साथ रेजोनेट्स करेगी आप सिर्फ उसी चीज़ को ही क्लेम करेंगे, जो चीज़ नहीं करेगी लेट इट गो, वो मैसेज आपके लिए नहीं है। तो स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग। आपके सामने दो पाइल्स हैं, आपको अगर कोई कार्ड पसंद आ रहा है आप उस दो पाइल्स में से चूज़ करेंगे। जो कार्ड नंबर वन है वो है टू ऑफ कप, ठीक है, और इसमें आपने अपना बर्थ मंथ जो आज जिसमें आप पैदा हुए हैं, ठीक है, अपने बर्थ मंथ में जनवरी से लेकर दिसंबर तक आपने वो चूज़ करना है, ठीक है। ये ऑप्शन नंबर वन के बर्थ मंथ है। और नंबर टू जो आप पाइल है उसमें है फोर ऑफ वॉन्ड्स, ठीक है, और इसमें ये वाले बर्थ मंथ है। तो आप वीडियो को पास करके देख लीजिए आपकी कौन सी पाइल है। ये उन लोगों के लिए जो सिलेक्ट नहीं कर पाते, अगर आप विजुअली सिलेक्ट करना चाहते हैं तो आपको दो जो कार्ड्स में से जो चीज़ अट्रैक्ट कर रहा है आप उन कार्ड्स में से सिलेक्ट करेंगे। हम यहाँ पे ऑरेकल्स कार्ड और, और टैरो यूज़ करेंगे, और मैं आपको यहाँ पे इनिशियल भी शेयर करूँगी आपके पार्टनर के, ताकि आपको मज़ीद, अ, मोर स्पेसिफिक डिटेल आपको उनके बारे में पता चल जाए। तो स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग। Let's go. आपने वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है, नोटिफिकेशन बेल को आप ज़रूर दबाएंगे, कमेंट में अपना फीडबैक आप मुझे ज़रूर देंगे, और मैं मिलूंगी आपसे आपकी रीडिंग पे। Let's go. Hello pile number one, जिन्होंने टू ऑफ कप्स चूज़ किया है और आपके बर्थ मंथ हैं जनवरी, मार्च, अप्रैल, जुलाई, सितंबर और दिसंबर। ये आपकी रीडिंग है। Welcome on your reading. तो सबसे पहले हम देखेंगे आपके जो futurespouse हैं उनकी पर्सनालिटी क्या होगी, कौन से डोमिनेंट एस्ट्रोलॉजिकल प्लैनेट्स उनके बर्थ चार्ट में होंगे जो उनकी पर्सनालिटी, उनकी अर्निंग, उनका कैरियर, उनका प्रोफेशन या उनकी पर्सनल लाइफ या उनकी प्रोफेशनल लाइफ के बारे में आपको बताएंगे। अब आपने एक चीज़ याद रखनी है कि हमारा जो बर्थ चार्ट होता है उसमें सारे ज़ोडिएक साइंस और सारे प्लैनेट्स होते हैं, ठीक है। अगर आप एस्ट्रोलॉजी को पे आपको पता होगा मैं क्या बात कर रही हूँ, उसमें सारे हाउसेज, सारे प्लैनेट्स और सारे साइंस होते हैं। ये उनकी डोमिनेंट चीज़ें होंगी। तो एक इस चीज़ पे फिक्स नहीं हो जाना, ओ my God मे, मेरा पार्टनर का तो ये वाला साइन है उसका आया नहीं। नहीं, अगर नहीं आया तो आप ये देखें कि पर्सनैलिटी यहाँ पे क्या बात हो रही है, ठीक है। हो सकता है अगर आप ऑलरेडी किसी को डेट कर रहे हैं, रिलेशनशिप में हैं और उनकी वो चीज़ नहीं आती है, क्वालिटीज़ उनके साथ मैच नहीं हो रही और आप सिर्फ उन्हीं के बारे में जानना चाहते हैं, तो इस मीन स्पेसिफिक पर्सन आपके ऑलरेडी माइंड में है। मैं यहाँ पे आपके भी futurespouse की बात कर रही हूँ जिससे आपकी शादी होगी, they will be your life partner. तो let's go, let's start the reading. So सबसे पहले, uh, we have a Uranus, we have Virgo zodiac signs में, Capricorn, Seventh house. हम्म। ये जो आपके पार्टनर हैं उनका बर्थ, उनका यूरेनस सेवन्थ हाउस में हो सकता है या आपका सेवन्थ हाउस में हो सकता है, तो शायद आप इनसे मिलेंगे इस तरह से। लकी थिंग is आपके पास सेवन्थ हाउस आया है तो ये शादी और पार्टनरशिप की बात करता है, तो definitely you will get married to this person. इस इंसान के साथ आपकी शादी अचानक होगी क्योंकि यहाँ पे यूरेनस है। It's a very unexpected planet और यूनिक प्लैनेट की बात करता है यूरेनस, ठीक है। आ, तो इस इंसान के साथ जिससे आपकी शादी होगी वो अचानक आपकी लाइफ में आएंगे, अनएक्सपेक्टेड, सडन, यूनिक, डिफरेंट। और समटाइम ये शादी इतनी जल्दी होगी कि आपको भी समझ नहीं आएगी, फिक्स होगी या ज-, जल्दी में शादी होगी, बस मतलब जल्दी में यूँ होगी कि आपकी जल्दी बात फिक्स होगी। लाइक let's say direct, कुछ लोग जैसे काफ़ी अर्सा रिलेशनशिप में रहते हैं उसके बाद शादी का प्लान करते हैं, नहीं, आपकी अचानक होगी, जब भी होगी अचानक ही प्लान होगी, लड़की को देखा लड़के को देखा, फिक्स होगी शादी, इस तरह से होगा। कैप्रिकॉन और विर्गो आप दोनों के जोडियक साइंस हो सकते हैं, या आप दोनों के दरमियान में कंपैटिबिलिटी कहीं ना कहीं आपका सेवन्थ हाउस या उनका यूरेनस विर्गो या कैप्रिकॉन में भी हो सकता है। अब विर्गो और कैप्रिकॉन दोनों अर्थ साइन की बात करता है, तो जो आपका रिलेशनशिप होगा वो काफ़ी ग्राउंडिंग होगा, स्टेबल होगा, आप दोनों इंडिपेंडेंट होंगे, या शादी के बाद जो आपका रिलेशनशिप होगा वो काफ़ी इंडिपेंडेंट होगा। शादी आपकी काफ़ी प्रैक्टिकल चीज़ों पे बेस होगी, ठीक है। मतलब आप लोग सिर्फ उस चीज़ के बारे में ड्रीम नहीं करेंगे, उसको करके दिखाएंगे, ठीक है, उस शादी को करके दिखाएंगे, उस रिलेशनशिप को एक। आ, अब यहाँ पे यूरेनस है तो मुझे ये चीज़ भी यहाँ पे कुछ आ, लग रहा है कि आपकी शादी थोड़ा सा यूनिक या डिफरेंट आपके ट्रेडिशन से हो सकती है, ज़रा ज़रा सा हट के हो सकती है। आ, एक अनएक्सपेक्टेड चेंज होगा, आपने कभी सोचा नहीं होगा कि शायद आप में से काफ़ी सारे लोग आप काफ़ी फोकस होंगे अपने कैरियर पे या आपका रिलेशनशिप पे फोकस नहीं होगा, तब ये इंसान आपकी लाइफ में आएगा। या आपके जो पार्टनर हैं, हस्बैंड या वाइफ, वो एक्सपेक्ट नहीं कर रहे होंगे कि आप उनकी लाइफ में इतनी जल्दी आओगे, क्योंकि आप दोनों का एक परफेक्ट मैच है सेवन्थ हाउस। जब आपको वो पार्टनर मिल जाता है तो आप उसको खोना नहीं चाहते। और यहाँ पे टू ऑफ कप्स है तो हो सकता है लव मैरिज के चांसेस हैं, but I will see in tarot, उससे हम मजीद कंफर्मेशन करेंगे। लेकिन ये रिलेशनशिप काफ़ी रोमांटिक होगा, स्पिरिचुअल होगा और शादी आपकी हो सकता है लव मैरिज हो, ठीक है। तो डिफरेंसेस कल्चर का हो सकता है या कुछ ना कुछ आपकी शादी अचानक कहीं और जल्दी में हो सकती है, जैसे out of country, out of place, out of city, इस तरह से कुछ ना कुछ अनयूजुअल होगा आपकी शादी में जो ट्रेडिशनली उस चीज़ को फॉलो नहीं किया जाता, जैसे नॉर्मली जैसे होता है। तो ये इस तरह की चीज़ें हो सकती हैं। अब, अब यूरेनस का मतलब ये भी हो सकता है कि कुछ चीज़ ये क्योंकि अनएक्सपेक्टेड प्लानट है तो हो सकता है कुछ ना कुछ, मतलब आपने सोचा नहीं था कभी कि आप इस तरह के पार्टनर से शादी करेंगे। आउट ऑफ कास्ट हो सकता है, आउट ऑफ रिलीजन हो सकता है, एज का गैप हो सकता है, कुछ ना कुछ ऐसा होगा जो आपने सोचा नहीं था, बट it's written, ये आपकी किस्मत में लिखा है।
तो मज़ीद आपके पार्टनर की आप पर्सनालिटी देख लेते हैं कि वो करते क्या होंगे या उनकी ओवरऑल पर्सनालिटी क्या होगी। नाइस गाय, या अगर ये लड़का होगा they will be nice guy, man होंगे तो obviously they will be happy, accomplish, stable. मैंने आपसे पहले कहा इंडिपेंडेंट हो सकते हैं, बिजनेस मैन वुमेन हो सकता है, अच्छी स्माइल होगी, हो सकता है आप उनको काफ़ी जेंटल मैन वाली एनर्जी यहाँ पे ऑलरेडी नज़र आ रही है उनके अंदर। अगर दिस इज़ अ गाय और if this is a girl, she will be very beautiful, she will be very attractive, she will be nice. Okay, शायद इसलिए देखते ही डन। वर्काहॉलिक, यस वर्काहॉलिक मैंने आपसे पहले कहा बिजनेस मैन या वुमेन हो सकते हैं आप, हो सकता है वर्क वाली प्लेस पे भी इनको मिले, अम, या काफ़ी एक्सपर्ट होंगे अपने बिजनेस में, अपने कैरियर में, जॉब में, या जो भी क्राफ्ट करते होंगे उसमें एक्सपर्ट होंगे काफ़ी। अम, वर्काहॉलिक हो सकते हैं, हर वक्त बिजी, अ, हो सकता है वन ऑफ टू बिजनेस को वो कैरी ऑन कर रहे हैं या इन द फ्यूचर में भी करेंगे। The next card is a ordinary guy, normal, yes. Uh, even though this person is successful, even though अगर ये इंसान काफ़ी सक्सेसफुल होंगे, लड़की या लड़का, specially masculine energy, they will be very ordinary. उनको एक ऑर्डिनरी लाइफ वो गुजार रहे होंगे, nice and normal life, likeable. काफ़ी सारे लाइकेबल, अ, मतलब काफ़ी सारे लोग इनको लाइक करते होंगे बिकॉज ऑफ देयर पर्सनैलिटी, जो उनकी पर्सनैलिटी होगी, हम्बल पर्सनैलिटी होगी। Um, societal rules apply, the treadmill, boring. इस इंसान को लगता होगा कि वो काफ़ी बोरिंग है या उनकी लाइफ काफ़ी बोरिंग होगी जब आप उनकी लाइफ में आएंगे, लाइक वो घर से home, you know like home to work, work to home, ये उनकी एक रू-, एक नॉर्मल रूटीन होगी या फ्रेंड्स के साथ या जो भी वो कर रहे होंगे। लेकिन आपको मिलने के बाद अगर आप लड़की हैं या फीमेल हैं, definitely they will feel this love and partnership. उनको एक चाहिए होगा, रिक्वायरमेंट होगी लव की। या आप अगर खुद लड़के हैं and you will find this person और आपको लगेगा कि नहीं अब शादी का टाइम आ गया है, या आप ऐसे इंसान को मिलेंगे क्योंकि आपको लगेगा दिस अब टाइम आ गया है या ये पार्टनर मुझे मिल गया है तो अब इसको खोना नहीं है। इस तरह की एनर्जी नज़र आ रही है। हो सकता है ग्लासेस पहनते हों क्योंकि यहाँ पे ग्लासेस काफ़ी शो हो रहे हैं। स्माइल उनकी काफ़ी अच्छी होगी, फेयर स्किन हो सकती है, कॉम्प्लेक्शन हो सकता है, um, बियर्ड हो सकती है फेस पे, या मोस्टली बियर्ड रखते होंगे मोस्ट ऑफ द मैन। और अगर, अ, फीमेल है तो she will have a pale skin, ठीक है। और ग्लासेस हो सकती हैं, क्यूट स्माइल होगी, क्यूट फेस होगा, ये चीज़ भी यहाँ पे नज़र आ रही है। अब आपका रिलेशनशिप ओवरऑल देख लेते हैं, फिर मैं यहाँ पे टैरो की तरफ बढ़ूंगी। आई थिंक हमें बाद में ये देखना चाहिए, पहले टैरो की तरफ बढ़ते हैं। हम्म, whowillyoumarry, आपको कैसे पता चलेगा आपके पार्टनर की personality and all that stuff? तो आप देख लेते हैं उनकी तरफ से। एक minute, I just arrange the cards ताकि टेबल पर जहाँ पे जगह हो जाए ताकि आप देख सकें। Okay, let's see whowillyoumarry, किससे होगी आपकी शादी, क्या जानने की ज़रूरत है आपको उनके अपने futurespouse के बारे में। तो आपके पार्टनर की डेफिनेटली यहाँ पे, अ, एक्वेरियस, लिब्रा आप हो सकते हैं, कैप्रिकॉन या वर्गो, ये बर्थ चार्ट में होगा। सेवन्थ हाउस यहाँ पे डेफिनेटली पार्टनरशिप की बात करता है, आप उनको कहीं ना कहीं मिलेंगे और वन एंड वन मीटिंग होगी। ये नहीं होगा कि कोई आपको और मिलवाएगा, नो, मुझे ऐसा लगता है आपकी वन एंड वन खुद ब खुद मीटिंग होगी एट अ वर्क प्लेस, बिजनेस के थ्रू आप उनको मिल सकते हैं, जॉब के थ्रू या इवन किसी फैमिली सेटिंग में भी, लेकिन आप एक दूसरे को खुद वन एंड वन आपकी मीटिंग होगी।
Chariot, six of cups, yes. So कुछ लोगों के लिए आप अपने बेस्ट फ्रेंड से शादी करेंगे। यस, ये इंसान आपका बेस्ट फ्रेंड होगा। सिक्स ऑफ कप्स मतलब आप इनको ऑलरेडी जानते होंगे या फ्रेंडशिप से स्टार्ट होगा रिलेशनशिप। और मैंने आपसे पहले कहा था एज गैप हो सकता है आप दोनों के दरमियान में, डिफरेंस हो सकता है, या कुछ लोगों के लिए या आपका ओल्ड फ्रेंड होगा या लवर होगा, ठीक है, with six of cups soulmate energy है, तो ऑब्वियसली इन टू ऑफ कप्स और सिक्स ऑफ कप्स सोलमेट की बात करता है। So you will get married to your soulmate. Um, और यहाँ पे फ्रेंडशिप की बात आ रही है, तो या तो आप इनको ऑलरेडी जानते होंगे एज अ फ्रेंड और फिर आप दोनों डिसाइड करेंगे विद अ चैरियट, क्योंकि म्यूचुअल फीलिंग से ही आपकी डिसीजन से ही आपकी शादी आगे बढ़ेगी विद अ चैरियट। तो आपकी जो पार्टनर है आपको प्रपोज करेंगे, finally they will say like हमें अब फ्रेंडशिप से आगे बढ़ना चाहिए, और दे आपको प्रपोज करेंगे तो शादी आगे बढ़ सकती है। और कुछ लोगों के लिए आपकी रिलेशनशिप पहले फ्रेंडशिप पे स्टार्ट होगा विद सिक्स ऑफ कप्स, उसके बाद आप लोग डिसाइड करेंगे आगे बढ़ने का। यहाँ पे कोलैबोरेशन भी हो सकती है इनके साथ, जैसे मैंने आपसे कहा। ओके, आप में से एक चीज़ मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है, आप में से एक इंसान सिटी लाइफ में ज़्यादा डेफिनेटली होंगे, लाइक एक सिटी, बड़े बिग सिटी में रहते होंगे या उनकी सिटी लाइफ होगी, और एक इंसान जो हो सकता है वो किसी, um, ओल्ड एरिया में या ओल्ड प्लेसेस में रहते होंगे। सो यहाँ पे डिफरेंसेस, जगह का भी डिफरेंसेस आ रहा है आपकी रीडिंग में। कैंसर एनर्जी हो सकती है उनके बर्थ चार्ट में, डेफिनेटली यहाँ पे कैंसर है, वाटर साइन एनर्जी है, या जजमेंट, द हर्मिट, काफ़ी सारे मेजर अरकाना है आपकी रीडिंग में, तो ये सोलमेट एनर्जी होगी। Yes, hmm, interesting. Hmm, the hermit, six of swords, nine of swords. Okay, एक चीज़ यहाँ पे नज़र आ रही है, या तो आप इनको पहले घोस्ट करेंगे या ये आपको घोस्ट करेंगे। और कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि ये इंसान अपनी वर्क लाइफ में इतने बिजी होंगे कि आपको लगेगा कि ये आपको इग्नोर कर रहे हैं, निगलेक्ट कर रहे हैं या आपके अंदर इंटरेस्टेड नहीं है। लेकिन यहाँ पे जो इस इंसान की वर्कहोलिक बिजी लाइफ है उसकी वजह से हो सकता है, या मैंने आपसे कहा डिस्टेंस होगा जिसकी वजह से आपको लगेगा दे आर नॉट इंटरेस्टेड। ठीक है, शुरू में जब आपका रिलेशनशिप शुरू होगा, हो सकता है आपकी फैमिली वाले, आपके फ्रेंड्स, सिबलिंग्स जो भी हैं आपको इंट्रोड्यूस करवाएंगे या आप इनको पहले मिलेंगे। यहाँ पे लैपटॉप आ रहा है तो हो सकता है आप में से कुछ लोग इनको ऑनलाइन बिजनेस के थ्रू, वर्क के थ्रू, कोलैबोरेशन के थ्रू या जॉब के थ्रू भी, क्योंकि हो सकता है आप इनके ऑफिस में गए होंगे या आपने आपका शायद एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र हो गया होगा, तो ये कुछ ना कुछ ओल्ड वाली जगह आ रही है। मतलब ये ओल्ड आपका कोई स्कूल हो सकता है, ओल्ड आपका कुलीग हो सकता है, ओल्ड आपका कोई ऑफिस है जहाँ पे, या आप ओल्ड सिटी लाइफ में पहले जहाँ पे रहते थे वहाँ पे थे ये इंसान, इस तरह के आप इनको कहीं ना कहीं जानते होंगे। और कुछ लोगों के लिए ये वो इंसान है जिसके साथ आपने मतलब रिलेशनशिप में, हो सकता है, मैं एक्स की बात नहीं कर रही, ये एक्स नहीं है, ये वो इंसान है जिसके साथ आपका रिलेशनशिप बढ़ नहीं पाया आगे। या तो इस इंसान ने आपको कहीं ना कहीं इग्नोर किया, घोस्ट किया, रिजेक्ट किया, या आपको फील हुआ कि दे आर नॉट इंटरेस्टेड। ठीक है, और उसके बाद ये जो आप दोनों के दरमियान में टेंशन है वो ख़त्म होगी, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कम्युनिकेशन का आप दोनों के दरमियान में प्रॉब्लम होगा। ना यहाँ पे जजमेंट भी आ रहा है, तो इसका मतलब ये हो सकता है शुरू में या तो ये इंसान आपको जज करेंगे या आप इनको जज करोगे।
आपको लगेगा दे आर नॉट इंटरेस्टेड, या वो आपको नहीं सही तरीके से जज कर पाएंगे। अब इसकी दो रीजंस हो सकती हैं, एक तो ये कि वो ऑनलाइन आप मिले हैं शायद इस वजह से, या डिस्टेंस है जिसकी वजह से आप एक दूसरे को नहीं जानते, या ये भी हो सकता है कि आप पहले फ्रेंड्स रहे तो आप दोनों के दरमियान में कोई मिसअंडरस्टैंडिंग्स हुई या कुलीग थे आप, कहीं ना कहीं आपका लिंक इस इंसान के साथ था, ठीक है, पहले ही आप इनको जानते होगे, या आप अगर इनको फर्स्ट टाइम भी मिलोगे, क्योंकि अगर आप बिल्कुल सिंगल हैं और आपकी लाइफ में कोई नहीं आया और आप कभी किसी तरह की किसी रिलेशनशिप में या इवन फ्रेंडशिप में नहीं गए किसी के साथ, मेल के साथ या फीमेल के साथ, तो ये वो इंसान है with a judgement, six of cups, आपको आपकी सोल, आपका अंदर का हार्ट जो है वो बताएगा that this is the one. मतलब आप कहीं पे भी होंगे you will not forget this person. और यही चीज़ आपके पार्टनर के साथ भी होगी। मतलब वो एक दफ़ा जब आपकी मीटिंग हो जाएगी with a judgement and six of cup, आप एक दूसरे को मिलेंगे या देखेंगे, उसके बाद आप इनके दिमाग से नहीं निकलोगे, वो आपके दिमाग से नहीं निकलेंगे। ये भी हो सकता है कि ये इंसान आपके घर रिश्ता देखने आते हैं या उनकी फिर उनके सिबलिंग्स या उनके फैमिली वाले कहीं और रिश्ता देखना शुरू कर देते हैं, लेकिन वो चाहते हैं कि रिश्ता आपके साथ हो। तो कुछ ना कुछ कॉम्प्लिकेशंस नज़र आ रही हैं शादी में, लेकिन होनी तो आप ही के साथ है। So that's how this person will come. अब जजमेंट और सिक्स ऑफ कप्स मुझे यहाँ पे रियूनियन की भी बात करता है, रिकन्सिलिएशन की भी बात करता है उस इंसान के साथ जिसके साथ आपकी कॉम्प्लिकेशंस रहीं, um, मतलब रिलेशनशिप आगे नहीं बढ़ पाया। मैं अब एक्स की बात नहीं कर रही, ये एक्स नहीं है, ये वो इंसान है जिसके साथ आप चाहते थे कि रिलेशनशिप में जाएं। सिचुएशनशिप आप कह सकते हैं, या कह सकते हैं घोस्ट किया इस इंसान ने, कॉम्प्लिकेटेड किया चीज़ों को, आपको मिक्स सिग्नल्स दिए, क्योंकि एक तो वर्क की यहाँ पे चीज़ नज़र आ रही है और दूसरा ऑनलाइन डिस्टेंस, ठीक है। और जैसे मैंने आपसे कहा यहाँ पे एक्वेरियस है, यूरेनस है, तो चीज़ें डिफरेंट होंगी आप दोनों के दरमियान में। हो सकता है आप दोनों का स्टेटस डिफरेंस है, कल्चर डिफरेंस है, एज डिफरेंस है, रिलीजन का डिफरेंस है, जिसकी वजह से ये इंसान आपको लगेगा दे आर नॉट इंटरेस्टेड, या उनको लगेगा आप उनमें, आप इंटरेस्टेड नहीं हो आप उनमें। लेकिन चीज़ें आपकी फिर आहिस्ता आहिस्ता वक्त के साथ, मुझे ऐसा लगता है सिक्स वीक्स या सिक्स मंथ्स के अंदर, या कुछ लोगों के लिए इससे ज़्यादा टाइम भी लग सकता है, क्योंकि फिर ये इंसान आपको फाइनली वो चीज़ें अपनी एक्सप्रेस करेंगे, आपको बताएंगे दैट दे आर इंटरेस्टेड। फिर आपके दरमियान में ये रिलेशनशिप या फ्रेंडशिप स्टार्ट होगी, क्योंकि शुरू में कॉम्प्लिकेशंस होंगी डिफरेंसेस की वजह से। और जब एक दफ़ा ये इंसान आपके पास आ जाएगा, आई डोंट थिंक सो ये इंसान आपको फिर they will stay with you forever, it's like a life partnership. तो लग यही रहा है कि पहले फ्रेंडशिप होगी, उसके बाद रिलेशनशिप होगा, या आप इनको ऑलरेडी जानते होंगे, मतलब हो सकता है इनकी फैमिली या सिबलिंग्स या फ्रेंड्स कहीं ना कहीं आप दोनों को यू नो मिलवाएंगे या आप उनको मिलेंगे, उसके बाद बात नहीं बढ़ी तो वो वापस आपके पास आएंगे, because they never forget you. कुछ लोगों के लिए मुझे यहाँ पे ये भी नज़र आ रहा है कि हो सकता है वर्क के सिलसिले में या, या जॉब के सिलसिले में ये एक जगह से दूसरी जगह मूव ऑन भी करेंगे, तो और आपको लगेगा कि ये भूल गए हैं, ऐसा नहीं है। You will always in this person mind, या उनको लगेगा आप उनको भूल गए हो।
कुछ कॉम्प्लिकेशंस आप दोनों के दरमियान में शुरू में आएंगी, डिफरेंसेस और इसकी वजह से, डिस्टेंस की वजह से, लेकिन चीज़ें सॉल्व हो जाएंगी बाद में। यस, मुझे ऐसा लगता है सेवन ऑफ वॉन्ड्स, या तो आप इस, इस इंसान की एनर्जी को ब्लॉक करोगे या आपको लगेगा this is enough, this is, आप हो सकता है मूव ऑन भी कर जाओ इस इंसान से, आपको लगेगा कि दे आर नॉट इंटरेस्टेड, आप कोशिश करोगे मूव ऑन करने की और तब ये इंसान आपकी लाइफ में आएगा। इस इंसान को लगेगा कि आप इंटरेस्टेड नहीं हो उनमें, you are blocking this. Queen of wands, fire sign, Aries, Leo, Sagittarius, आप हो सकते हैं ये वो, लेकिन उनको लगेगा आप उनमें इंटरेस्टेड नहीं हो, या आप ब्लॉक कर रहे हो उनको, रिलेशनशिप को ब्लॉक कर रहे हो, या आपके अंदर कोई एटीट्यूड है, हो सकता है वो आपको जज करें, ठीक है, उनको लगेगा कि आप में काफ़ी एटीट्यूड है, with queen of wands and seven of wands, कि आपके अंदर काफ़ी, um, आप काफ़ी बोल्ड हो, काफ़ी रूड हो, आप, um, काफ़ी स्ट्रांग हो, ठीक है, uh, आप पता नहीं अपने आप को क्या समझते हो अगर आप लड़की हो तो, आप इंट्यूटिव भी हो सकते हो, साइकिक भी हो सकते हो। मतलब इस इंसान को लगेगा you are very bold, you are very confident, या आपकी एनर्जी बहुत इंटेंस है जिसको वो हैंडल नहीं कर सकते, क्योंकि उनको लगता है वो काफ़ी सिंपल नाइस गाय हैं और वर्कहोलिक है, उनका फोकस वर्क पे है, दे कैन नॉट हैंडल दिस। ये हो सकता है शुरू में, ठीक है, लेकिन बाद में चीज़ें सही हो जाएंगी, because I think it's need a time. एक दूसरे को जानने की ज़रूरत है, एक दूसरे के मसलों को हल करने की ज़रूरत है, फिर समझ में आएगा। बट लेट्स सी आपका रिलेशनशिप डायनामिक कैसा होगा, या ड्रीम्स, आप हो सकता है इनको ड्रीम्स में देखो, आ, शुरू में, या आपके ड्रीम्स में ऑलरेडी आना शुरू हो जाएगा दैट दे आर कमिंग, आपके सोलमेट या आपके हस्बैंड वाइफ कमिंग। लेकिन मुझे ऐसा लगता है आप काफ़ी चैनल्स करोगे एक दूसरे को ड्रीम्स के साथ। विर्गो आपकी एनर्जी हो सकती है, या पाइसेस, स्कॉर्पियो और सैजिटेरियस की एनर्जी, काफ़ी स्पिरिचुअल कनेक्शन होगा, या आपका जो कनेक्शन होगा वो बहुत ज़्यादा, या डिसेप्शन लाइज, कम ऑन, मैंने आपको पहले बोला है दिस इज़ लाइक, हो सकता है ये इंसान शुरू में आपके साथ ऑनेस्ट ना हो, फीलिंग्स को छुपाएं, आपसे भाग के जाएं, घोस्ट करें, या आपको शुरू में लगे दे आर लाइंग, वो आपसे झूठ बोल रहे हैं, आपके साथ सिंसियर नहीं है, ऑनेस्ट नहीं है, या तो आप उनको जज करोगे या वो आपको जज करेंगे। लेकिन यहाँ पे बहुत ज़्यादा पैशन होगा आप दोनों के दरमियान में, जो आप एक दूसरे को भूल नहीं पाएंगे। And this is like coming together. Queen bee, yes, और ये एक इसी की बात कर रहा है, queen of wands, queen bee, she is queen bee, fire sign, Aries, Leo, Sagittarius, crown chakra, seven of wands. इस इंसान को लगेगा आप बहुत इंटेंस हो, आप बहुत गो गेटर हो, काफ़ी इंडिपेंडेंट, काफ़ी कॉन्फिडेंट हो, अट्रैक्टिव हो, um, और इनको लगेगा आपके पास बहुत ऑप्शंस हैं और आप बहुत नखरे कर रहे हो, या आप बहुत एटीट्यूड दिखा रहे हो, या आप उनमें इंटरेस्टेड नहीं हो। ये भी हो सकता है कि आप इनको ब्लॉक करो, आप मूव ऑन करने की कोशिश करो, और या हो सकता है आप ओपन अप ना हो तो उनको समझ आएगा कि आप उनमें इंटरेस्टेड नहीं हो। कुछ ना कुछ आप दोनों के दरमियान में होगा, मिसअंडरस्टैंडिंग या इवन लड़ाई या झगड़ा भी हो सकता है आप दोनों के दरमियान में। ज़्यादा मुझे नज़र नहीं आ रहा, बट इट्स लुक लाइक इस इंसान को लगेगा that you are enough, too enough, too intense. Um, लेकिन ये आपकी तरफ फिजिकली बहुत अट्रैक्टिव होंगे, ड्रॉन होंगे, पैशन इतना होगा आप दोनों के दरमियान में कि वो आपके बारे में सोचना कभी छोड़ेंगे नहीं, भूलेंगे नहीं, आप हमेशा उनके ड्रीम्स में रहोगे और बहुत सारी चीज़ें उनको आपके बारे में साइंस देंगी यूनिवर्स की तरफ से, और आपको भी उनके बारे में साइंस मिलेगा। यस, मुझे लगता है कि ये इंसान आपको काफ़ी इंडिपेंडेंट और कॉन्फिडेंट देखेगा, और अगर आप फीमेल हो तो और कुछ लोगों के लिए आप इनको अपने पीक, अपने करियर के पीक पे या बिजनेस के पीक पे, या आप अपनी लाइफ में काफ़ी बोल्ड हो चुके हो, आपके लिए ईजी, आपको ईजी नहीं होगा इम्प्रेस करना। तो इस इंसान को लगेगा you are, मतलब उनको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी आपकी अटेंशन लेने के लिए, और उनको लगेगा वो बहुत कुछ कर रहे हैं लेकिन आप फिर भी एटीट्यूड और नखरे दिखा रहे हो। तो कुछ ना कुछ आपके एटीट्यूड में आएगा या आपकी एनर्जी में चेंज आएगा, जिसकी वजह से इस इंसान को लगेगा you are not serious, वो आप पे ट्रस्ट नहीं कर पाएंगे, या आप भी हो सकते हैं इन पे ट्रस्ट ना कर पाओ, कुछ ना कुछ है, लेकिन वो मोस्टली आपकी एनर्जी नज़र आ रही है यहाँ पे, ठीक है। तो रिलेशनशिप देख लेते हैं, फिर मैं चार्म्स उसकी तरफ बढ़ूंगी। रिलेशनशिप देख लेते हैं आपका। कलर पर, पर्पल या पिंक, येलो बहुत इंपॉर्टेंट होगा। Yes, romantic feelings, your feelings are real and worth exploring. मुझे ऐसा लगता है कि काफ़ी रोमांटिक लव होगा, शादी आपकी रोमांटिक हो सकती है, मतलब लव मैरिज होगी। शुरू में कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं। यहाँ पे है ट्रस्ट, यस, यहाँ पे ट्रस्ट मैंने आपसे कहा, आपको ट्रस्ट की कमी होगी या उनको, लेकिन आप दोनों का ट्रस्ट बिल्ड होगा। इस इंसान को लगेगा, आपके जो हस्बैंड है या वाइफ, उनको लगेगा कि आप काफ़ी गार्डेड अप हो, मतलब आप उनको अलाउ नहीं कर रहे उनको जानने की, उनको समझने की, आप उनको जज कर रहे हो गलत। True love, romance of a lifetime, yes, ये आपका ट्रू लव होगा। इवन शादी के बाद भी हो सकता है आप दोनों को ट्रस्ट में या डिफ़िकल्टी हो एक दूसरे पे ट्रस्ट करने में, या आप बहुत इंडिपेंडेंट हो गए, बहुत बोल्ड हो गए, तो उनको लगेगा आप सारे फैसले खुद करना चाहते हो। शादी के बाद यहाँ पे डिफ़िकल्टी हो सकती है, लेकिन अट्रैक्शन आप दोनों के दरमियान में बहुत ज़्यादा, मैंने आपसे कहा पैशन और अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा होगा, बहुत ज़्यादा। Even though this person is working, हो सकता है वो अपने वर्क पे, कैरियर पे फोकस थे, जब आप उनको मिले तो उन्होंने आपको चूज़ नहीं किया, किसी और उन चीज़ों को ज़्यादा चूज़ किया, प्रेफर किया, या आपके साथ ऑनेस्ट नहीं हुए कुछ किसी चीज़ को लेके, तो वो डेफिनेटली बाद में डिफ़िकल्टी क्रिएट करेगा। लेकिन ये इंसान डिटर्मिन होगा कि उन्होंने आपसे ही शादी करनी है। यस, फाइनेंसेस एंड कैरियर के थ्रू आप इनको मिल सकते हैं, या आप दोनों के लिए ही आपका फाइनेंसेस और कैरियर बहुत इंपॉर्टेंट होगा, या आपके हस्बैंड या हस्बैंड के लिए, क्योंकि यहाँ पे मैस्कुलिन एनर्जी बहुत स्ट्रांग है, तो जो आपके हस्बैंड है वो काफ़ी कैरियर और फाइनेंसेस ओरिएंटेड होंगे, काफ़ी फोकस्ड। लेकिन अट्रैक्शन और लव आप दोनों का हमेशा आपको मिलाएगा एक दूसरे की तरफ, ठीक है। और एक चीज़ मुझे नज़र आ रही है, आपकी शादी का जो सीज़न होगा वो समर या ऑटम सीज़न होगा, स्प्रिंग भी हो सकता है, spring, summer and autumn season, ठीक है। अब आप लोगों के लिए मैं लेटर्स देख लेती हूँ, उसके बाद I am done your reading. देख लेते हैं उनके लेटर्स क्या होंगे जो आपको कंफर्मेशन यहाँ पे मज़ीद पता चल जाएगा। कोई भी वर्ड्स, उनका नेम, कुछ भी। Let's go. तो यहाँ पे है A double A M A M, time difference हो सकता है, या आप एक दूसरे से बात करेंगे। डी एम डिवाइन मैस्कुलिन, या, या आपकी मैंने आपसे कहा चैट हो सकती है एक दूसरे के साथ, communication. D M S I I another I SIM डैम, हम्म, इस इंसान को लगेगा damn you are, you are hot, damn you are attractive, damn you are charming. आप दोनों ईस्ट या ईस्ट और नॉर्थ, इस तरह आपकी ल-, वो हो सकती है लोकेशन। डब्ल्यू ओ सन, um, तो हो सकता है शादी के बाद आप, आपका सन हो या शादी से पहले, आई डोंट नो, लेकिन सन है यहाँ पे। ओ यू ए ई, आप हो सकते हैं वहाँ पे हो या ये इंसान वहाँ पे हो। एक्स, कुछ लोगों के लिए आपका एक्स होगा, मतलब एक्स मीन या एक्स का कोई चक्कर होगा। आप दोनों से मिलने से पहले हो सकता है इस इंसान को पहले कहीं किसी चीज़ को पीछे छोड़ना है, पास्ट को या आपको, ये भी हो सकता है। या आप अपनी लाइफ में पास्ट से छो-, छोड़ रहे हो किसी चीज़ को, शायद इसलिए आपको ट्रस्ट नहीं होगा इन पे या उनको आप पे। नो हो सकता है, या शुरू में आपको लगेगा नो, या इनको इनकी तरफ से नो होगा, बाद में यस होगा। एन ओ या नेम, नेहा, विकी, हम्म, आप देख सकते हो यहाँ पे ये वाले लेटर्स हैं। Let me take more. E, hmm, S, another S, कोई भी लेटर हो सकता है। ई, हम्म, एस ई एक्स, हम्म, समझ आ गई ना। This is gonna be very attraction. आप दोनों के दरमियान में फिजिकल अट्रैक्शन बहुत स्ट्रांग होगी, like so much, a lot. Next, कुछ लोगों के लिए आपका नेक्स्ट पार्टनर है और कुछ लोगों के लिए आप उनके लिए नेक्स्ट पार्टनर हो गए। तो ये आपकी रीडिंग है। लाइक शेयर सब्सक्राइब। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट रीडिंग में। Bye guys. Hello group number 2, pile number 2, जिन्होंने, um, चूज़ किया है फरवरी, मई, जून, अगस्त, अक्टूबर या नवंबर, ये आपके बर्थ मंथ हैं और आपने फोर ऑफ वांड्स चूज़ किया है। तो लेट्स सी किससे होगी आपकी शादी और कब। और कुछ लोगों के लिए 2024 में होगी क्योंकि इट्स अ 4 या 24 या 42, uh, इंपॉर्टेंट नंबर हो सकता है। सो वी विल सी, हमने ऑरेकल्स कार्ड है यहाँ पे, हम देखेंगे। लेकिन यहाँ पे मैं आपको बता दूँ ये प्लैनेट्स, हाउसेज और साइंस हैं जो एस्ट्रोलॉजिकली यहाँ पे आपके पार्टनर, हस्बैंड या वाइफ की पर्सनालिटी को बताएंगे। उनके डोमिनेंट बर्थ चार्ट में प्लैनेट्स, हाउसेज और जोडियक साइंस की बात होगी। अब आपको पता होना चाहिए, अगर आपको नहीं पता, let me tell you, astrologically यहाँ पे हमारे जो बर्थ चार्ट होता है उसमें सारे जोडियक साइंस, 12 जोडियक साइंस और लॉट ऑफ प्लैनेट्स और हाउसेज होते हैं। तो अगर आपके पार्टनर का जिसके साथ आप इंटरेस्टेड हैं या आप चाहते हैं कि वो हो और उसका नहीं आता है यहाँ पे, तो please don't think like oh my god उसका साइन नहीं आया, यानी आप फोकस कीजिएगा एनर्जीज पे और पर्सनालिटीज़ पे। So sir let's go, let's see it. ज़रूरी नहीं है कि उनके बर्थ चार्ट उनकी ये साइन हो, लेकिन उनकी पर्सनालिटी जो डोमिनेंट उनकी क्वालिटीज़ होंगी या पर्सनालिटीज़ होंगी, um, ये वो उनके बारे में बात होगी। Let's go, let's see it. We have a first house, Aquarius, okay, उनका फर्स्ट हाउस एक्वेरियस में हो सकता है। It's mean they are Aquarius rising कुछ लोगों के लिए, या आप, और we have a सन, सन उनका एक्वेरियस में हो सकता है या सन उनका फर्स्ट हाउस में भी हो सकता है। एंड कैंसर, सन उनका कैंसर में भी हो सकता है या कैंसर राइजिंग, आप दोनों कैंसर राइजिंग या एक्वेरियस राइजिंग हो सकते हैं। हम्म, लियो की एनर्जी है यहाँ पे, एरीज की एनर्जी है। एक चीज़ यहाँ पे बहुत क्लियरली नज़र आ रही है with the sun and first house, ये इंसान काफ़ी मतलब पॉपुलर होंगे with the first house and sun. अब पॉपुलैरिटी का मतलब ये नहीं है कि ये इंसान social media पे होगा, इट इज़ पॉसिबल कि हो सकता है वो इन्फ्लुएंसर हैं, क्रिएटिव कुछ करते हैं because द सन, जहाँ पे आपकी क्रिएटिविटी शो होती है विद द फर्स्ट हाउस, जहाँ पे आप काफ़ी लोग आपको जानते हैं पब्लिकली या लोग आपको पहचानते हैं, they know you, it's a fame, it's a name. इस इंसान का नाम, इस इंसान का फेम, जहाँ जाते हैं लोग उनको पता है, या इस लाइफ टाइम में they definitely will create their name, लोग उनका नाम जानेंगे, पहचानेंगे। Uh, they will be also very popular, जहाँ पे भी जाएंगे they will be the you know life of the party with the sun card. इस इंसान की स्माइल बहुत खूबसूरत होगी या आपको बहुत पसंद आएगी। Uh, but the first house and sun, this person is also going to be very younger और दे, दे लुक यंगर, मतलब दिखने में वो छोटे होंगे, ठीक है, दिखने में बहुत फ्रेश और यंग नज़र आएंगे अपनी एज से, जो भी उनकी एज होगी डजेंट मैटर, यंग नज़र आएंगे, फ्रेश नज़र आएंगे, उनका अच्छा सेंस ऑफ ह्यूमर होगा, प्रैंक करते होंगे, फ़नी होंगे, ठीक है, इस तरह की उनकी एनर्जी होगी। Um, जेमिनाई एनर्जी भी उनकी हो सकती है। एक और चीज़ मुझे नज़र आ रही है कि उनकी पर्सनालिटी सिर्फ उन लोगों के साथ, अ, वो अपनी, अपनी रियल पर्सनालिटी उन लोगों को दिखाएंगे जिनके साथ वो अटैच होंगे या शो करेंगे उन लोगों को। मोस्टली जब वो पब्लिक में होंगे, क्योंकि I am seeing the mask, तो वो उनका एक मास्क होगा, जो नाम है ना कि ऑब्वियसली जो नाम होगा, या उनको एक किसी ना किसी तरीके से अपने आप को रिजर्व रखना है, वो अपनी अपना असली आप सबके सामने नहीं खोलेंगे। Do it on your own way. ये इंसान काफ़ी रिबेलियस होगा, there is no doubt with Aquarius energy, unique होंगे, उनकी पर्सनैलिटी यूनिक होगी, um, स्टैंड आउट करेंगे क्राउड में, ठीक है। इवन अगर ये नॉर्मल इंसान भी होगा, नॉर्मल अगर वो पांच बंदों में बैठे हैं, दस बंदों में बैठे हैं या पब्लिकली कहीं बैठे हैं, दे विल स्टैंड आउट अपनी यूनिक पर्सनैलिटी की वजह से। यूनिक उनकी स्माइल होगी, यूनिक उनका फेस होगा, यूनिक उनके चार्म्स होंगे, कुछ ना कुछ यूनिक होगा, डिफरेंट होगा जो स्टैंड आउट करेगा। अब कुछ लोगों के लिए इस इंसान की पर्सनैलिटी यूनिक होगी और कुछ लोगों के लिए उनकी अट्रैक्शन, फिजिकल अपीयरेंस उनकी इतनी होगी, दे विल स्टैंड आउट। मतलब सन कितनी लाइट होती है, तो they, they will, they may, may be have a pale skin और डार्क स्किन हो सकती है उनकी, ठीक है। Um, ये इंसान बहुत अट्रैक्टिव होंगे, आई थिंक इट्स अ गर्ल, अगर लड़की है या लड़का है जो भी है, अपनी पर्सनैलिटी की वजह से जो उनका ऑरा होगा वो बहुत अट्रैक्टिव होगा। बट आई थिंक उनकी पर्सनैलिटी या उनका लुक भी काफ़ी अपीयरेंस अट्रैक्शन होगी बहुत ज़्यादा। विद द सन ये इंसान काफ़ी मैस्कुलिन होंगे, ठीक है। आ, उनके अंदर डोमिनेंसी होगी विद द फर्स्ट हाउस, उनको अपनी मर्जी से सब कुछ करना है, कोई उनको फोर्स नहीं कर सकता कि ये चीज़ होगी वो चीज़ होगी। अगर मैं इस इंसान की बात कर रही हूँ और आपको लगता है ये आपकी पर्सनैलिटी है, it's mean this is your soulmate, क्योंकि यहाँ पर सन है, तो इस इंसान के साथ आपका सन, आपका रूट, आपका हार्ट, आपका चाकरा, सोल चाकरा, सोल आपका इस इंसान के साथ कनेक्ट होगा। तो आपको लगे क्योंकि दे विल चूज़ यू, मुझे लगता है वो आपको चूज़ करेंगे और आप उनको चूज़ करेंगे ऑब्वियसली, क्योंकि इस इंसान को वही करना है जो उनको पसंद है, जो उनको सही लगता है, जो उनके लिए सही है। मुझे नहीं लगता कि वो ट्रेडिशनली या फॉर्मली चीज़ों को अप्लाई करेंगे या आप, ठीक है। आपकी शादी भी डिफरेंट हो सकती है ट्रेडिशन से हट के, या लव मैरिज भी हो सकती है कुछ लोगों के लिए। मुझे ऐसा लगता है या तो आप इस पार्टनर को चूज़ करेंगे या वो आपको चूज़ करेंगे, इस तरह से आपकी शादी होगी। Now with the Cancer energy this person will be very emotional and sensitive. Family चाहिए उनको, बच्चे चाहिए, ट्रेडिशनल टाइप होंगे क्योंकि यहाँ पे फोर ऑफ वॉन्ड्स भी है। उनको डेफिनेटली शादी चाहिए, बच्चे चाहिए, किड्स चाहिए। They want be a father. अगर ये मेल है उनको डेफिनेटली बाप बनना है, डैड बनना है। और अगर लड़की है they want be a mother, they want to enjoy that motherhood. उनको फैमिली चाहिए, किड्स चाहिए, एक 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 सिक्योरिटी और सेफ्टी चाहिए। और अगर यहाँ पे एक्वेरियस है जैसे मैंने आपसे कहा तो रिबेलियस होंगे। ये हो सकता है अपनी फैमिली में भी रिबेलियस हों, इस तरह से पहचाने जाते हों, अपनी मर्जी करने वाले, और कि फैमिली को भी पता होगा। और अगर आपकी आपकी ये फैमिली होगी तो जब आपसे मिलेंगे वो दे लाइक you. मुझे ऐसा लगता है आपकी एनर्जीज एक दूसरे के साथ काफ़ी कनेक्ट करेंगी, इसलिए आप एक दूसरे को चूज़ करेंगे। Now you will have a great family with this person, मुझे ऐसा लगता है। Um, आप दोनों का विजन सेम हो सकता है, ठीक है। आप दोनों ही फैमिली पे बिलीव करते हैं, ट्रेडिशनल पे, old school type of love हो सकता है। मतलब आप दोनों को अभी तक जैसे फेरी टेल रोमांटिक चीज़ों पे बिलीव होगा, फैमिली पे बिलीव होगा, ट्रेडिशन पे बिलीव होगा। आ, अब ये भी हो सकता है कि आप दोनों का रूट्स सेम हो, मतलब सेम ही कल्चर और रिलीजन से हो, और कुछ लोगों के लिए डिफरेंट भी हो सकता है। बट लेकिन यहाँ पे आप दोनों डेफिनेटली इस रिलेशनशिप को क्रिएट करेंगे, ठीक है। ये इंसान आपकी तरफ काफ़ी अट्रैक्टिव होंगे या आप इनकी तरफ, मतलब with the first house and the sun card, oh my god, ये हो ही नहीं सकता। और कैंसर, इस इंसान के फीचर काफ़ी सॉफ्ट होंगे, they will have a very soft features. मतलब अपेयरेंस, लड़की है तो बहुत ही खूबसूरत, लड़का है तो बहुत ही खूबसूरत और हैंडसम और गुड लुकिंग हो सकता है। और पर्सनैलिटी, या तो पर्सनैलिटी ऐसी होगी कि खिंचा चला जाएगा बंदा उनकी तरफ, इस तरह की एनर्जी इनकी होगी। Now let's see more. हो सकता है पॉपुलर हो अपनी क्रिएटिविटी की वजह से, अपने क्राफ्ट की वजह से, अपने वर्क की वजह से, या यूनिकनेस यूनिकनेस की वजह से। अब उनकी पर्सनैलिटी देख लेते हैं, जो बहुत क्लाउन, फ्रीक फ्लैग, फनी या फनी, वेयर्ड, क्रेजी, इमेच्योर। ये ऐसे इंसान काफ़ी क्रेजी, इमेच्योर, जैसे मैंने आपसे कहा यंग हो सकते हैं विद सन एंड क्लाउन, आपसे एज में यंग हो सकते हैं, ठीक है। हो सकता है ये इंसान काफ़ी फ़नी है, कॉमेडियन है। um, हो सकता है मैंने आपसे कहा जैसे डिफरेंट, हो सकता है कॉस्ट्यूम्स पहनते हों different to make fun, prankster हो सकता है ये इंसान, क्रेजी होगा, वेयर्ड होगा लोगों की नज़र में, कन्फ्यूजन हो सकता है, ठीक है। शुरू में लोग इनको कन्फ्यूज, या हो सकता है इंसान ग्लासेस पहनते हों। Despair, unclear, questioning, defeat, what. तो हम्म, इस इंसान की पर्सनालिटी को काफ़ी सारे लोग नहीं समझ पाएंगे, लेकिन आपके साथ इसका कनेक्शन बनेगा। हो सकता है आप दोनों ही काफ़ी वेयर्ड और और यूनिक और डिफरेंट हैं, आप दोनों की अपनी अपनी सोच है, आप दोनों का एक अगला अपना अपना विजन है। तो इस इंसान को, ये इंसान काफ़ी कंफ्यूज और सरप्राइज हो जाएगा कि आप उनको समझते हो।
या वो आपको समझेंगे। शुरू में कन्फ्यूजन हो सकती है, ये इंसान काफ़ी कंफ्यूज भी हो सकता है रिलेशनशिप्स को लेके, फ्रेंडशिप्स को लेके, ठीक है। और then we have a super fan, yes look at this, super fan, supportive, enthusiastic in love, chasing, devoted, follower, stalker. तो कुछ लोगों के लिए ये इंसान आपका फॉलोअर होगा, फ़ैन होगा, स्टॉकर होगा social media पे, शायद इसलिए आप कंफ्यूज होंगे कि ये इंसान आपसे क्या चाहता है, या आप इनके फ़ैन होंगे और उनको आपकी समझ नहीं आएगी कि आपको क्या चाहिए उनसे। तो लेकिन आप दोनों का कनेक्शन बहुत स्ट्रांग होगा। लुक एट दिस, यस, अगर ये इंसान पॉपुलर है तो आप इनको फॉलो करोगे, और अगर आप पॉपुलर हो तो ये आपके फ़ैन, आपको आपका फ़ैन होगा, या आप दोनों ही एक दूसरे को कहीं ना कहीं वर्क से रिलेटेड मिलेंगे and you will be have a great chemistry. ये इंसान आपको डेफिनेटली, अ, हंसाएगा, या आप इनको, मतलब आप दोनों ही काफ़ी फ़नी और वेयर्ड आपकी पर्सनालिटी होगी, या आप दोनों में से एक की, specially if this is a man, masculine energy. मुझे ऐसा लगता है इस इंसान को आप समझे, वो समझेंगे कि आप उनको समझते हो, और ये चीज़ उनको काफ़ी कंफ्यूज करेगी, उनको समझ नहीं आएगी आपको कैसे पता ये सारी चीज़ें, हाउ यू नो दैट। तो या शुरू में थोड़ा सा कन्फ्यूजन आप दोनों के दरमियान में हो सकता है, या शुरू में ये भी हो सकता है शादी में आप इनसे मिलने से पहले या जो आपकी फ़र्स्ट मीटिंग होगी वो काफ़ी ऑड एंड ऑकवर्ड होगी, या इस इंसान को काफ़ी ऑड एंड ऑकवर्ड लगेगा। डिफीट भी हो सकती है, डिस्पेयर, मतलब इस इंसान को लगता है कि आप उनका फ़न बन, फ़न मजाक उड़ा रहे हो, या आप उनको सीरियसली नहीं ले रहे, या आपको लगेगा कि आपको इंसान सीरियसली नहीं ले रहा। शुरू में ये कन्फ्यूजन हो सकती है। नाउ लेट्स सी मोर, क्योंकि अब मैं यहाँ पे आपके टैरो से देखना चाहूँगी whowillyoumarry. आपकी, आपकी शादी ट्वेंटी प्लस या थर्टी प्लस एज में होगी या इनकी, ठीक है, ऑब्वियसली आप दोनों की इकट्ठे होगी, तो एज गैप हो सकता है आप दोनों के दरमियान में भी कुछ लोगों के लिए, क्योंकि ज़्यादा भी हो सकती है, क्योंकि हर तरह के लोग मुझे देख रहे हैं। अब देख लेते हैं मज़ीद whowillyoumarry, उनकी पर्सनैलिटी कैसी होगी टैरो से लेके। या the moon card, knight of pentacles, yes. तो मुझे ऐसा लगता है कि शुरू में ये इंसान, um, हम्म, the moon and ace of pentacles, knight of pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn, इनकी एनर्जी होगी, and moon Pisces, Cancer, Scorpio. इस इंसान का मून, या अब हमारे पास मून है और यहाँ पे सन है, तो यिन एंड यांग, आप दोनों एक दूसरे से डिफरेंट हो गए। शुरू में शायद इस इंसान को आपकी कन्फ्यूजन, शायद आपकी पर्सनैलिटी है, इस इंसान को लगेगा कि you are too much, like उनको लगेगा आपकी जो पर्सनैलिटी है वो क्रेजी है, आप इमेच्योर हो, आप बच्चों की तरह हरकतें करते हो, um, या आप बहुत चाइल्डिश हो, या आपको लगेगा कि ये इंसान बहुत इमेच्योर चाइल्डिश है, ये हो ही नहीं सकता कि मेरी इस इंसान से यू नो रिलेशनशिप में मैं जाऊँ या शादी करूँ या कुछ भी। रिलेशनशिप शुरू में आपका स्लो भी बढ़ेगा with the knight of pentacles and moon, क्योंकि ये इंसान कंफ्यूज होगा आपको लेके या आप इनको, या आप दोनों के दरमियान में रिलेशनशिप में कंफ्यूजन रहेगी शुरू में, समझ नहीं आएगी आपको, क्योंकि ये इंसान आपका फॉलोअर होगा, स्टॉकर होगा, पसंद करता होगा, इवन क्रश भी हो सकता है आपका या इनका। तो शुरू में थोड़ा सा कन्फ्यूजन रहेगा। और कुछ लोगों के लिए बहुत इंसान ज़िद्दी, डीट और स्टबन होगा, मतलब किसी के कंट्रोल में आने वाला इंसान नहीं है ये, अगर ये उनकी पर्सनैलिटी है तो ये इंसान किसी के उसमें नहीं आने वाला। लेट मी टेल यू, इंसान बहुत ही अपने तरीके से I I want to live my life मतलब अपने तरीके से इस इंसान को अपनी ज़िंदगी जीनी है। They will be very stubborn very या बट लवर्स अट्रैक्शन आप दोनों के दरमियान में बहुत ही स्ट्रांग होगा शुरू से ही with the magician and the lovers yes ये वो इंसान है जिसको आपने मैनिफेस्ट किया होगा। मतलब आपको इस तरह का लवर चाहिए था या उनको आपके जैसा लवर चाहिए था। तो ऐसा लग रहा है कि वो लव में भी होंगे but they will not you know like उनको बहुत कन्फ्यूजन होगा कि ये सब क्या हो रहा है उनके साथ। Because this person never felt love okay उन या तो वो कभी अप्रिशिएटेड नहीं हुए, किसी ने उनको अप्रिशिएट नहीं किया, हमेशा लोगों ने उनका मजाक उड़ाया, हमेशा उनको लोगों ने कहा यू आर टू मच या ये इंसान काफ़ी शुरू में ही इमेच्योर रहे हैं कि उन्होंने कभी सोचा नहीं था कि वो रिलेशनशिप में जाएंगे, लव करेंगे, या उनकी एज इतनी छोटी हो सकती है, या उनको कभी सोचा नहीं था अर्ली एज में, क्योंकि उनका फोकस हो सकता है with the knight of pentacles अपने कैरियर पे, अपनी जॉब पे, अपनी स्टडी पे, एजुकेशन पे होगा या आपका। लेकिन जब आप एक दूसरे को मिलेंगे with the magician and the lovers, ऐसा लगेगा, आपको लगेगा कि दिस इज़ द वन, और उनको भी लगेगा that you are the one. यहाँ पे मैजिशियन है, आपने डेफिनेटली इस लव को मैनिफेस्ट किया है और आपको इस तरह का ही पार्टनर चाहिए, क्योंकि अगर आपकी पर्सनालिटी डिफरेंट होगी, इनकी, आप एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करोगे। कुछ ना कुछ आप दोनों के पास ऐसा है जो आप दोनों को चाहिए। आपको उनकी ज़रूरत है, उनको आपकी ज़रूरत है। मुझे ऐसा लगता है कि आपकी क्रेजी साइड इस इंसान के सामने नज़र आएगी और वो आपको ऑब्जर्व, आपको जज नहीं करेंगे। अम, और आप इस इंसान को इमोशनली समझोगे जो उनको कभी मिला नहीं कोई चीज़, या आपको इमोशनल कंटेंटमेंट चाहिए जो ये इंसान आपको समझेगा, मजाक नहीं उड़ाएंगे आपके इमोशंस का, आपकी फीलिंग्स का और क्रिएटिविटी का। आप कुछ नया करना चाहते हो, डिफरेंट करना चाहते हो, लोग आपका मजाक उड़ाएंगे, या आप काफ़ी फ़नी हो, या आप कोई चीज़ें ऐसी कर रहे हो जो लोगों को बिलीव नहीं है, लेकिन ये इंसान आप पे बिलीव करेगा। They like okay fine, wow, ये ये कितना अच्छा काम कर रही है, ये कितना अच्छा काम कर रहा है, तो आपको यकीन नहीं आएगा because they will admire it. Specially इंसान ये आपका सीक्रेट एडमायरर, आपका फ़ैन, फॉलोअर और स्टॉकर होगा, या आप इनके। मोस्टली मुझे उनकी एनर्जी नज़र आ रही है क्योंकि उनका कार्ड निकला सुपर फ़ैन, मतलब ये इंसान आपका सबसे बड़ा फ़ैन होगा। आपकी आपकी इस वियर्डनेस का, क्रेजीपन का, जो आपके अंदर, अम, मतलब आपके अंदर कुछ है ऐसा, they will like, I like it, कुछ डिफरेंट होगा आप दोनों के दरमियान में। The moon and sun definitely आप एक दूसरे से हट के होंगे, डिफरेंट होंगे। अब विद द मैजिशियन अगेन मैंने आपसे कहा ये इंसान आपसे एज में छोटा हो सकता है या दिखते यंग होंगे, जो भी उनकी एज होगी। आप में से एक इंसान की एनर्जी काफ़ी फ्री स्पिरिटेड नज़र आ रही है और दूसरा काफ़ी प्रिंसिपल को फॉलो करता होगा, रूल्स को फॉलो करता होगा, अपनी चीज़ों को फॉलो करना, टाइम पे उठना, टाइम पे। तो ये एनर्जी आप दोनों की डिफरेंट होगी, जो इस इंसान के लिए न्यू होगी और आपके लिए भी न्यू। तो इस तरह से आप एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करेंगे, वो आपसे सीखेंगे, आप उनसे लर्न करोगे। जेमिनाई और वर्गो, और जेमिनाई एनर्जी मैंने आपसे कहा स्ट्रांग है यहाँ पे, Gemini, Virgo, Pisces, Cancer, Scorpio, Leo है यहाँ पे, कैंसर है, टॉरस एनर्जी बहुत स्ट्रांग है, हो सकता है आप इनको क्रिएटिविटी या आर्ट के थ्रू मिलो या वो आपकी क्रिएटिविटी या आर्ट को देखेंगे। टू ऑफ कप्स या सोलमेट, लवर्स और soulmate, this is a love of your life. और यहाँ पे फोर ऑफ वांड्स भी है, मतलब तीनों love card, soulmate twin flames के card, four of wands, two of cups और lovers, the love of your life, this is a love of your life. Leo, Leo होगा डेफिनेटली उनके बर्थ चार्ट में कहीं ना कहीं। टू ऑफ कप्स, यस, ये लव म्यूचुअल होगा, आप दोनों के दरमियान में आप उनको समझोगे, वो आपको समझेंगे। आ, ये लव हो सकता है शुरू में आपको वो प्यार नहीं मिला, किसी ने आपको अंडरस्टैंड नहीं किया, समझा नहीं, या इनको भी, लेकिन जब आप एक दूसरे को मिलेंगे you will be like wow, finally मुझे ऐसा इंसान मिल गया है जो मुझे समझेगा। They will love me, they will care me, they will choose me. और इस इंसान को भी लगेगा शायद, इसलिए ही आप दोनों एक दूसरे की तरफ काफ़ी काफ़ी आप दोनों का लव बहुत स्ट्रांग होगा। फ्रेंडशिप से भी पहले हो सकता है आप स्टार्ट हो, या आप दोनों वर्क के थ्रू भी मिलेंगे, या ये इंसान आपको आपके वर्क की आपको देखेगा विद अ मैजिशियन, जो, जो भी आप काम करते हो they will be your fan कि आप किस तरह कर लेते हो ये, आप इतने लविंग कैसे हो, आप इतने केयरिंग कैसे हो, आप इतने क्रिएटिव कैसे हो, आप ये कैसे कर लेते हो, आप इतने एडवेंचरस कैसे हो, ओपन माइंडेड कैसे हो। मतलब आपकी लैंग्वेज डिफरेंट होगी, आपका कल्चर शायद थोड़ा सा डिफरेंट हो इस इंसान से, या जिस तरह आप चीज़ें करते हो वो डिफरेंट होगा इनसे, इसलिए इस इंसान का इंटरेस्ट आप में बढ़ेगा। They will be like you are different. और लेकिन आप दोनों की जो पर्सनैलिटी होगी वो टोटली एक दूसरे से डिफरेंट होगी। या तो ये इंसान बहुत crazy, weird, awkward, funny, immature और कभी रिलेशनशिप में एक्सपीरियंस नहीं रहा, कभी उनका सक्सेसफुल नहीं रहा, या उनको लगा कोई उनको समझता नहीं है, कोई उनको अंडरस्टैंड नहीं करता, सिर्फ लोग उनका फ़न उड़ाते हैं, मजाक उड़ाते हैं, लोग उनको शायद, अम, यूज़ करते हैं या अब्यूज़ करते हैं, जो भी है। लेकिन ये इंसान इन, इन चीज़ों की वजह से ज़िद्दी बन चुका था, ढीठ, मतलब उनको फ़र्क नहीं पड़ता था अगर कोई आए कोई जाए, लीव करे, ठीक है, like my life my rules, ये वाली एनर्जी इस इंसान की नज़र आ रही है। अगर ये मैस्कुलिन है, अगर ये एनर्जी आपकी है तो आपके पार्टनर आपसे टोटली अपोजिट होंगे। एक इंसान बहुत ही फेमिनिन, बहुत ही रोमांटिक, बहुत ही सेंसिटिव, इमोशनल, क्रिएटिव होगा और दूसरा इंसान काफ़ी डिफरेंट, हट के, अपनी मर्जी करने वाला, अपने बारे में सोचने वाला और अपनी लाइफ को अपने तरीके से फुली जीने वाला। तो जब इस तरह के दो लोग वापस एक दूसरे के साथ मिलेंगे या आएंगे तो इस तरह की क्रिएशन आपकी होगी। बट लव आप दोनों के दरमियान में बहुत स्ट्रांग होगा। इवन आपका जो रिलेशनशिप होगा वो काफ़ी सारे लोगों के लिए कंफ्यूजिंग होगा कि आप दोनों ने एक दूसरे को कैसे चूज़ किया, how you come together. हो सकता है लोग आपको बुली करें, लोग इस इंसान को भी बुली करें, या आप दोनों इस जब रिलेशनशिप में आएंगे लोग बुली कर सकते हैं, या क्योंकि मुझे ऐसा लगता है काफ़ी सारे लोग कंफ्यूज होंगे और क्लाउन, इस इंसान को क्लाउन बोलेंगे या आपको क्लाउन बोलेंगे, because we know that clown is like it's a joker. तो इस इंसान को लगेगा ये जोक है क्या, ये रिलेशनशिप जोक है, लोगों को फन लगेगा, मजाक उड़ाएंगे आपका या आपके पार्टनर का, कुछ ना कुछ ऐसा होगा। ले, but this is a love marriage, I think it's a love marriage. या शादी के बाद जो आपका लव होगा वो बहुत स्ट्रांग होगा। आप इस इंसान को हमेशा सपोर्ट करोगे और वो आपको, दैट्स इट इज। ये इंसान आपका सबसे बड़ा फ़ैन होगा, सुपर फैन।
हम्म मुझे लगता है आप में से काफ़ी सारे लोग अभी इनको मिले नहीं हो या आपका रिलेशनशिप इनके साथ अभी स्टार्ट नहीं हुआ। विद हैंगमैन पाइसिस शादी में आपकी डिले भी हो सकती है इनको मिलने के बाद, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है शुरू में या तो आप कंफ्यूज होंगे इनको लेके या वो आपको लेके, तो थोड़ा एक दूसरे को समझने में या अंडरस्टैंड करने में पर्सनैलिटीज़ मिक्स होंगी, टाइम लगेगा, या कम्युनिकेशन करने में आपको उनकी समझ नहीं आएगी, वो अपने तरीके से काम करते हैं और आपको अपने तरीके से। But you meant to be together, it's written, ये ऑलरेडी लिखा हुआ है, ये चीज़ होगी। यस, हो सकता है आप इनको ऑनलाइन मिलें कहीं इंटरनेट पे या कहीं आपकी, अम, किसी और जगह पे फ्रेंड्स के थ्रू या कहीं गैदरिंग पार्टी वगैरह होती है वहाँ पे भी आप इनको नोटिस करें, क्योंकि ये इंसान डेफिनेटली आपको नोटिस करेगा या आप उनको नोटिस करोगे। They will stand out. शायद इस इंसान की क्रेजीनेस या ऑकवर्डनेस चीज़ें आपको ऑकवर्ड नहीं लगेंगी, या आप जो चीज़ करते हो उनको लगेगा वाओ इस इंसान का दिमाग कैसे काम करता है, ये कैसे स-, मतलब they will enjoy watching you definitely. It's like a super fan, वो आपके फ़ैन बन जाएंगे पर्सनालिटी के, ठीक है। जो जिस, जिस तरह से आपका दिमाग चलता है, जिस तरह से आप, आप हर किसी की रिस्पेक्ट शायद करते हो, आप समझते हो या आप इनको समझोगे, it's different, ठीक है। अब देख लेते हैं रिलेशनशिप आपका कैसे होगा। पार्टनर इन क्राइम, यस, आपका रिलेशनशिप मुझे ऐसा लगता है फ्रेंडशिप पे स्टार्ट होगा, पार्टनर इन क्राइम। अब मुझे लगता है आप बहुत सारी चीज़ें ऑकवर्ड एक दूसरे के साथ करेंगे। अम, ये इंसान आपका पार्टनर होगा क्राइम में। They will do everything, मैंने आपको पहले बोला है, they will support everything, मतलब हर चीज़ आपको सपोर्ट करेंगे हर चीज़ में। अगर आप गलत भी हो, they will be like my partner is fine, आपको भी ऐसा लगेगा। They will, you will each other, you will support each other. Decision and choices, yes, मुझे ऐसा लगता है या तो आपके पास चॉइस होगा या इनके पास चॉइस होगा। Bride, yes, you will be the bride. आपका कलर डार्क हो सकता है, इनका वाइट हो सकता है, डार्क और डार्क और वाइट कलर हो सकता है, कम्प्लेक्शन का डिफरेंस हो सकता है, ठीक है। We have a blind spot, या it's very crazy, ये ऑलरेडी पता है। This person will be blind spot, like मतलब उनको आपके अंदर कोई रेड फ्लैग नजर नहीं आएगा। They will be like wow, नहीं ये लड़की जो भी कह रही है ठीक कह रही है, ये लड़की जो भी कर रही है सही कर रही है, ये लड़का आपको ऐसा लगेगा ये लड़का जो भी कह रहा है सही कर रहा है, बस ठीक है, बस ठीक है, डन करो, because this is how the energy is. और अगर ये अरेंज मैरिज होगी, जो कि मुझे नहीं लग रहा, शादी के बाद हो सकता है, उम, मतलब हो सकता है शादी के बाद आपका लव बहुत ज़्यादा डिफरेंट हो, क्रिएटिव हो, तो जैसे ही आपको ये इंसान देखेगा they will like मुझे इनसे शादी करनी है, ब्राइड। तो अरेंज मैरिज भी होगी तो आपको चूज़ करेंगे, लेकिन यहाँ पे लव मैरिज है तो ये इंसान की नज़र आप पे होगी, they will be blind spotted, मतलब आपके फ़ैन, सुपर फ़ैन। जो भी आप करोगे, जो भी डिसीजन लोगे, आप जो गलत कर रहे हो सही कर रहे हो, इवन दो वो आपको हमेशा हर तरह की चीज़ में सपोर्ट करेंगे। शादी के बाद भी this person will support you always, और आप उनको सपोर्ट करोगे। इस तरह का कनेक्शन है आपका।
आप हो सकता है ब्लाइंडली इस इंसान को सपोर्ट करो और वो आपको सपोर्ट करेंगे। It's like अब देख लेते हैं आपका रिलेशनशिप कैसा होगा। मतलब मुझे ये एक चीज़ ये भी नज़र आ रही है कि लोग शायद आपके पार्टनर को बोलें आर you blind कि ये लड़की दुल्हन कैसे बन सकती है। मतलब उनके पार्ट आपके पार्टनर को लोग मजाक उड़ाएंगे या फ़न उड़ाएंगे या कुछ भी है, लेकिन जो चीज़ उन्होंने आपके अंदर देखी है, they are जो आपने उनको समझा है या आपने अंडरस्टैंड किया है या जो चीज़ आपने उनको दी है, the smile, या जिस तरह से आपने उनको समझा है, वो डेफिनेटली आपको ही चूज़ करेंगे। लॉन्ग डिस्टेंस हो सकता है, ठीक है, शायद आप शादी के बाद कहीं मूव ऑन करें या आप शादी के बाद ट्रैवल बहुत करेंगे, ये चीज़ मुझे नज़र आ रही है। या आपके जो फैमिली वाले हैं, पार्टनर हैं, जो आपके लोग हैं इर्द गिर्द के, वो आपको बोलेंगे दैट क्या देखा इसमें। मुझे इस नज़र आ रहा है इस पाइल में डेफिनेटली ऐसी चीज़ होगी कि लोग आपके पार्टनर को बोलेंगे क्या देखा इस लड़की में या क्या देखा इस लड़के में, या आपको बोलेंगे what is this. लेकिन यहाँ पे ब्लाइंड स्पॉट है, मतलब love is blind. लोग आपको या आपके रिलेशनशिप को देख के डेफिनेटली मुझे यहाँ पे आ रहा है they will be saying love is blind. अगर ये लव मैरिज है तो मोस्टली लव मैरिज है 90%, और 10% अगर अरेंज मैरिज भी होगी, आपके पार्टनर या आपकी मुलाकात या जिस तरह से आप एक दूसरे को अंडरस्टैंड करेंगे या समझेंगे, they will choose you. उनको लगेगा नो you this, ये वाली लड़की चाहिए मुझे, ये वाला लड़का चाहिए मुझे। इस तरह आपकी एनर्जी होगी। I don't know, either वो आपको बहुत ज़्यादा हंसाएंगे या आप उनको, या आप उनको समझोगे, वो आपको समझेंगे। हो सकता है आप उनको अपना विजन शेयर करो, ठीक है, और आप दोनों का सेम विजन होगा, आप दोनों ही सेम चीज़ें अचीव करना चाहते हो लाइफ में। Now let's see more, relationship कैसा होगा। ट्रिपल फोर मैंने देखा है, तो हो सकता है आप फोर फोर नंबर बहुत देखेंगे। Getting to know each other, yes, तो आप डेफिनेटली एक दूसरे को समझेंगे। This person will try to get to know you, आप इनको समझोगे, वो आपको समझना चाहेंगे। या पैशन आप दोनों के दरमियान में बहुत होगा, इवन आफ्टर मैरिज भी शादी बहुत स्ट्रांग होगी, अट्रैक्शन कभी जाएगी नहीं। हार्ट टू हार्ट कन्वर्सेशन, मुझे ऐसा लगता है कि आप दोनों को बात करने की ज़रूरत है। ये इंसान डेफिनेटली आपकी तरफ बहुत अट्रैक्टिव होगा और आपसे बात करना चाहेगा। यस, रिट्रीट टाइम, तो आप ज़्यादातर टाइम एक दूसरे के साथ ही स्पेंड करेंगे क्योंकि आपको लगेगा दे ओनली अंडरस्टैंड you, या उनको लगेगा आप सिर्फ उनको समझते हो, या कुछ ना कुछ ऐसा है कि आप दोनों ही एक दूसरे को समझते हो। एक दूसरे को कंट्रोल आपने नहीं करना, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि आप दोनों का डिफरेंट कल्चर या डिफरेंट चीज़ें होंगी, क्योंकि यहाँ पर रिलीजियस फैक्टर है जो अफेक्ट करेंगे, या आप दोनों का बिलीफ सिस्टम, शादी का बिलीफ या आपका बिलीफ, या इवन जिस तरह से आप लाइफ को देखते हैं वो बिल्कुल डिफरेंट होगा। एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, टोटली डिफरेंट पर्सनैलिटी, आप डिफरेंट देखते हैं आप लाइफ को, ठीक, ठीक है। तो एक दूसरे को कंट्रोल करने की ज़रूरत नहीं है और stay optimistic about your love life, क्योंकि ये लव आपको डेफिनेटली बहुत चीज़ें एक्सपीरियंस करवाएगा और आप उनसे सीखेंगे, वो आपसे सीखेंगे। और आपकी शादी यहाँ पे डेफिनेटली नज़र आ रहा है कि you will get married in 2024, अगर नहीं तो थोड़ा सा डिले होगा। Next 2 years are your very important for marriage. कुछ लोगों के लिए ये शादी डेफिनेटली, um, स्प्रिंग या विंटर में होगी, स्प्रिंग या विंटर सीजन बहुत इंपॉर्टेंट है। उनके लेटर देख लेते हैं या कुछ भी जो आएगा आपके लिए। हम्म, ये है ई एल एक्स, तो कुछ लोगों के लिए आपका एक्स होगा। R O Rolex, I am hearing Rolex, तो हो सकता है ये इंसान काफ़ी रिच हो या रोलेक्स की घड़ी पहने हुई होगी। They will be rich and wealthy. हो सकता है ये इंसान काफ़ी मटेरियलिस्टिक हो या आप। जी टी ई एच ही, तो they will be pronounce ही, हीरो, हेलो। तो या कुछ लोगों के लिए ये इंसान आपकी तरफ अप्रोच करेंगे या आप उनकी तरफ विद दिस हेलो, ठीक है। वो आप में शायद इंटरेस्ट शो करेंगे। I T X Y I another I text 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 message पे शायद आपकी बात हो। एस टी डी डेट, शायद आप डेट पे जाएं, ये इंसान आपको पहले डेट पे लेके जाना चाहे, मिलेंगे, वहाँ पे बात होगी। एस डबल एस, हो सकता है इनके लेटर्स सेम हो काफ़ी ज़्यादा। E okay, you can see that, hmm, this letter right, या काफ़ी अट्रैक्शन होगी आप दोनों के दरमियान में, फिजिकल और after marriage. Passion, desire, tease, इस इंसान को लगेगा आप टीज़ कर रहे हो या आप इस इंसान को टीज़ करोगे। ये इंसान आपकी तरफ बहुत अट्रैक्टिव होगा, बहुत ज़्यादा फिजिकली। एम मी, आपको लगेगा ये इंसान मुझसे बात कर रहे हैं, मे-, मेरे से अट्रैक्टिव है, या उनको लगेगा आप मुझसे बात कर रहे हो। मी मतलब, या कुछ ना कुछ ऐसा होगा जो आपको काफ़ी, आपको लगेगा दिस इज़ फनी, मतलब ये कैसे हो सकता है, this person is interested in me, या आपको लगेगा, उनको लगेगा how, how is this possible, why you are choosing me, मतलब उनको लगेगा आप कैसे उनके, आप उनको सिलेक्ट कर रहे हो। यू वाई न्यूयॉर्क, हो सकता है न्यूयॉर्क में आप कहीं मिले। एल लंदन टी, कुछ लोगों के लिए लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप होगा। हम्म, दिस इज़ योर रीडिंग, आप देख सकते हो। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट रीडिंग में गाइस, बाय।